District का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। District जो है वो ज़िले को कहा जाता है, यानी कि ज़िला या प्रदेश का विभाग, यानी कि कोई भी जो एक देश होता है उसको फिर प्रदेशों में यानी कि राज्यों में बांट दिया जाता है और उन राज्यों को फिर उपभागों में बांट दिया जाता है जिसमें ज़िले हो सकते हैं और ज़िलों को फिर जो है और आगे छोटे भागों में तहसील में बांट दिया जाता है। तो जैसे एक देश में कई राज्य होते हैं उसी तरीके से एक राज्य में कई ज़िले होते हैं और एक ज़िले में फिर कई तहसील हो सकते हैं। तो ज़िला जो है वो एक तरीके से किसी राज्य को डिवाइड करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली एक टर्म है, यानी कि राज्य को ज़िलों में बांट दिया जाता है ताकि जो प्रशासन है वो अपना काम एफिशिएंटली कर सके, तो उसको District कहते हैं। यानी कि district is a geographical division और administrative region within a country और city typically within its own government और एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर, यानी कि हर ज़िले का जो है अपना एक अलग जो है एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर होता है, तो उसको ज़िला कहा जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।